हुत्तर पर्देश के स्रावस्ती में इस समय महिलाओं पर अत्याचार थमने का नाम नहीं ले रहा है। स्रावस्ती जिले में एक महिला को दबंगों ने इस कदर मारा पीटा कि उसका गरब पात हो गया। उसके पेट में पल नहीं तीन महिने के बच्चे की मौत हो गई जिसके बाद महिला की हालत इतनी नाजुक बनी हुई है कि उसको संदाइक स्वास्त के अंदर से डाक्टरों के दोरा इलाज के लिए जिलाच के सालर रेफर कर दिया गया। मामला उतर परदेश के स्राबस्ती जिले के एक अउन धानाज छेतर के परशिया परवा से सामने आया है ड़हां की रहने वाली सोनन नाम की गरवती महिला को उसी के गाउं के रहने वाले दबंगों ने सिर्फ इसलिए इतना मारा पीटा कि महिला के दवारा दबंगों को मामला आज से दो दिन पहले तेरा साथ 2022 की रात 8 बजे का बताया जा रहा है जब रात के समय महिला छुटा जानोरों को भगाने गई तो गाउं के ही कुछ दबंगों जोरा महिला के साथ इतना मार पीट किया गया कि गर्भोती महिला कंभी रूप से घायल हो गई इसके बाद क आज पडे महिला की इतनी खराब हो गई कि जब महिला अस्पटाल पहुंची तो वहाँ पर उसका घर पात हो गया गर्भती महिला के पेट में पल रह तीन महिने के बच्छे की मौत हो गई जिसके बाद महिला की हालत गंबीर बनी हुई है, जिसे डाक्टरों के दोरा इलाज के लिए जिलाचिक साले भिनका रेफर कर दिया गया है, जहां पर महिला जिंदगी और मौत की लडाई दल रही है अब बात करें पुलिस के कारवाई की तो इतना सब कुछ हो जाने के बाद पुलिस ने मामले में फाई आर दर्ज करके आगे की कारवाई सुरू कर दी है अच्छा तो यह औरत क्या गर्ब होती थी? हाँ तीन महिनक बच्चा रहा है क्या हुआ बच्चे को? बच्चा खंडेत हुएगा खतम हो गया? कैसे बता चला आपको? जब इन्या लएके आन इलाज करा दर्द पीरा जादा भावाई परुसों मारें परुहिन से दर्द पीरा जादा परसों जब मार पीठ हुए आप ठाने पर गए? कितने दिन से थाने पर दोड़ रहे हुए? काथ तीन दिन से दोड़ रहे हुए कौन सा थाना है? काथ तीन दोड़ रहे हुए